हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रेखा सिंह, स्वागत करती हूँ आपका आपके अपने YouTube channel KR studies hub पर। गाइस, जैसा कि आप जानते हैं कि 66th BPSC का नोटिफिकेशन आ चुका है, मैं थोड़ा सा लेट हो गई हूँ। फाइन, तो इट्स अ गुड न्यूज़। आप सब वेट कर रहे थे काफ़ी दिनों से और मैंने कहा था एज I said कि सितंबर में नोटिफिकेशन आ जाएगा और मैंने आपको बताया भी था कि दिसंबर और जनवरी में एग्ज़ाम होगा, तो BPSC ने बताया है कि जो एग्ज़ाम है वो दिसंबर में है। तो अब आपके पास ऑलमोस्ट थ्री मंथ हैं और थ्री मंथ सफिशिएंट होते हैं, मेरी बात मानिए। मैं आपको आज एक स्मार्ट स्ट्रेटेजी बताऊंगी, थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी, बट जो बिगिनर्स भी हैं वो भी थ्री मंथ्स में BPSC के प्री को निकाल सकते हैं वेरी इजीली, कोई उनको दिक्कत नहीं होगी। फाइन, बुक लिस्ट भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी, बहुत कम बुक्स बताऊंगी बट बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनको अगर आप कवर कर लेंगे और रिवाइज कर लेंगे दो तीन बार तो आसानी से आपका प्री निकल जाएगा। Okay, without wasting a single minute we'll move forward. देखिए गाइस, सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा नोटिफिकेशन के बारे में बता देती हूँ। जो आपका एग्जाम है वो 27 दिसंबर को होगा, जैसा कि संभावित है, बताया जा रहा है दिसंबर में हो सकता है और जनवरी में भी शिफ्ट हो सकता है। गाइस दोनों का मान के चलिए, बट आप दिसंबर तक ही अपना प्रिपरेशन पूरा कर लीजिएगा। चौदह पोस्ट के लिए five sixty two, five sixty two हैं टोटल जो पोस्ट हैं, चौदह पद, चौदह सेवाओं के लिए नियुक्ति होगी। ओके, इस बार एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज नहीं है, बाद में ऐड हो सकती हैं क्योंकि सिक्सटी फोर्थ में भी स्टार्टिंग में जब नोटिफिकेशन आया था तो बीएएस नहीं था, बाद में ऐड किया गया, तो अभी यहाँ पे पुलिस सर्विसेज से ही स्टार्ट है, बाद में ऐड हो सकता है, तो उसके लिए आप निराश ना होइएगा, आप तैयारी अच्छे से कीजिए। ओके, ये सब आप नोटिफिकेशन अच्छे से पढ़ लीजिएगा। नोटिफिकेशन के बारे में मैं अब ज़्यादा डिस्कस नहीं करूँगी क्योंकि ऑलरेडी सब कुछ डिस्कस हो चुका है। एक इम्पॉर्टेंट चीज़ इस बार के नोटिफिकेशन में लिखी है BPSC ने कि अभ्यर्थी जो हैं जब वो ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन करेंगे तो उनके द्वारा जो भी दावे किए जाएंगे प्रमाण पत्रों को लेकर, वो उनको अपने साक्षात्कार के समय ही प्रस्तुत करने होंगे, उनको टाइम एक्सटेंड नहीं दिया जाए। जैसे अभी टाइम एक्सटेंड करके दे दिया जाता था इंटरव्यू पे, अगर कोई कैंडिडेट अपने डॉक्यूमेंट्स नहीं दिखा पा रहा है तो उसको एक दो हफ्ते का टाइम, महीने का टाइम दे दिया जाता था, बट ये मेंशन स्पेसिफिकली अब कर दिया है BPSC ने नोटिस नोटिफिकेशन में ही कि साक्षात्कार के समय ही आपको अपने सारे डॉक्यूमेंट्स प्रेजेंट करने होंगे। अगर आप नहीं कर पाएंगे तो आपका जो कैंडिडेचर है उसे रद्द कर दिया जाएगा। ये बहुत साफ शब्दों में लिख दिया है। नोटिफिकेशन आप पूरा पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और 28 सितंबर से आपके जो फॉर्म भरने शुरू हो जाएंगे ऑनलाइन।
देखिए गाइस, क्विकली मैं पहले आपको बता देती हूँ, बहुत डिफाइंड प्रिसाइज सिलेबस है। मुझे लगता है कि जो भी जितने भी स्टेट पीसीएस हैं उसमें से बहुत सबसे कम जो पढ़ना पड़ता है वो आपको BPSC के एग्जाम के लिए ही पढ़ना होगा। बहुत छोटा डिफाइंड और बहुत ब्यूटीफुल सिलेबस है, अगर अच्छे से कर लोगे। देखिए पैटर्न चेंज नहीं हुआ है, सबसे पहले तो ये बड़ी खुशी की बात है, पैटर्न सेम है, कुछ कैंडिडेट डाउट में थे। तो 150 क्वेश्चन आते हैं आपके, एक ही पेपर होता है, राइट, और no negative marking, negative marking होती नहीं है इसमें, सी सेट का कोई पेपर नहीं है, सिंगल पेपर है 150 क्वेश्चन का, ओके, और 150 मार्क्स ही इसमें होते हैं। एक रफ आइडिया मैं आपको दे रही हूँ गाइस, तो उन गेट बोर्ड। पॉलिटी में आपके 15 से 20 क्वेश्चन पूछे जाते हैं हर साल। इकोनॉमी से आपके 10 से 15 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। ज्योग्राफी की मैं बात करूं तो 10 से 15, हिस्ट्री की बात करूं तो 20 से 25, 20 से 22 भी होते हैं, थोड़ा चेंज होता रहता है। मैथ्स रीजनिंग में गाइस 10 क्वेश्चन ही आते हैं, फिक्स है ये, ठीक है। तो जो कैंडिडेट मैथ्स में वीक हैं उन्हें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वो इन क्वेश्चन को छोड़ भी देंगे और बाकी अच्छे से सारा पेपर कर लिया तो उनका क्लियर हो जाएगा। साइंस से आपके 18 से 20 क्वेश्चन आते हैं। पिछली साल सिक्सटी फिफ्थ BPSC में काफ़ी साइंस के क्वेश्चन ज़्यादा आ गए थे, तो साइंस को भी हमें अच्छे से कवर करना है। मैं आपको बताऊंगी कहाँ से आप कवर कर सकते हैं। करंट अफेयर से भी आपके 25 से 30 क्वेश्चन आते हैं, ओके। उसके अलावा होता है आपका बिहार स्पेशल, जिसमें बिहार की जीके भी आ जाती है आपकी, इससे 10 से 15 क्वेश्चन आते हैं। और बिहार सारा जो आपका करंट अफेयर है, करंट अफेयर मैंने यहाँ पे ये तो देखिए नेशनल इंटरनेशनल करंट अफेयर है, उसके बाद गाइस बिहार का भी जो करंट अफेयर है वो इम्पोर्टेंट है, उससे भी आपके 5 से 10 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आई थिंक पूरा हो गया है, ओके। यही सारा है आपका जो सिलेबस है प्रीलिम्स का, इतना ही है, इसके अलावा कुछ नहीं आता है। ये आप, मैं आपको बता देती हूँ कहाँ कहाँ से कवर करना है, ठीक है। देखिए गाइज, सबसे पहले तो ल्यूसेंट आती है आपकी जनरल नॉलेज। जनरल नॉलेज की ल्यूसेंट होती है, इसमें आपका history, geography, polity, economy, current sorry आपका साइंस होता है, इसमें सारा कुछ होता है। और ये प्रैक्टिस के लिए वंडरफुल बुक है। और ऐसा मत सोचिए कि एसएससी और बैंकिंग रेलवे के एग्जाम्स के लिए है, ये BPSC के लिए भी बहुत अच्छा काम करती है। कितने कैंडिडेट्स ऐसे हैं जो इसी से तैयारी करते हैं, प्रैक्टिस के लिए बहुत अच्छी बुक्स है, बुक है ये। आप पॉलिटी, इकोनॉमी, ज्योग्राफी, हिस्ट्री का इससे प्रैक्टिस कर सकते हो। बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, दो तीन बार इसे ज़रूर गो थ्रू कर लीजिएगा गाइज, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है और कई क्वेश्चन डायरेक्ट आ जाते हैं। उसके अलावा जनरल साइंस का अभी थोड़ा बढ़ गया है वेटेज, 18 से 20, 20 से 25 क्वेश्चन जनरल साइंस से आ रहे हैं। तो ल्यूसेंट की जनरल साइंस, इसमें भी साइंस होती है, बट फिर भी अगर आपको अलग से साइंस को कवर करना है, जो कैंडिडेट अगर साइंस में वीक हैं, तो वैसे तो जनरल साइंस टेंथ स्टैंडर्ड तक की ही साइंस आती है। जनरल साइंस के लिए आप ल्यूसेंट को देख सकते हैं, ये अच्छी बुक है। सबसे पहले मैं आपको गाइस बताऊंगी BPSC के लिए आप पेपर सॉल्व पेपर प्रीवियस ईयर्स के सॉल्व पेपर प्रीवियस प्रीशियस लिख दिया, I am sorry, previous years के जो सॉल्व पेपर हैं प्रीलिम्स के, उसका बुक ले लीजिएगा। अरिहंत की एक बुक आती है, बड़ी ही अच्छी है, सॉल्व पेपर उसमें दिए हुए हैं अब तक के, ठीक है। पैंसठवीं जो आपकी BPSC हुई है वहां तक कि आप अपना सॉल्व पेपर का एक बुकलेट आएगा अरिहंत का, उसको ले लीजिएगा, कुछ सौ डेढ़ सौ की कॉस्ट पड़ती है। उससे आपको एनालिसिस आप एक बार कर लीजिए खुद से। गाइस देखिए, खुद से करेंगे, self study is the best study. एक बार उसको गो थ्रू कीजिए और देखिए कि क्या पैटर्न है, कैसे कैसे क्वेश्चन है, हर साल किस सेक्शन से कितने क्वेश्चन आ रहे हैं। एक बार खुद से डिटेल्ड एनालिसिस कीजिए, फाइन। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर देखिएगा। और प्रीवियस ईयर से पीसीएस जो एग्जाम्स होते हैं वहाँ पे क्वेश्चन भी रिपीट होते हैं। उसके अलावा जो आपका बिहार स्पेशल है उसके लिए आप क्राउन पब्लिकेशन की बुक ले सकते हैं बिहार के लिए। उसके अलावा अरिहंत भी आप ले सकते हैं, अरिहंत की जो बिहार स्पेशल है ये भी एक अच्छी बुक है। उसके अलावा बिहार एक परि, परिचय आपकी इम्तियाज अहमद जी की बुक है, ये ये बहुत सुंदर बुक है और ये सारा कुछ कवर करती है। जो हिंदी मीडियम के स्टूडेंट्स हैं वो तो इस बुक के अलावा कुछ करे ही ना, ठीक है। बिहार स्पेशल के लिए वंडरफुल बुक है। मैंने इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट्स को भी इस बुक को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके पढ़ते हुए देखा है खुद से, क्योंकि ये सिर्फ हिंदी में ही अवेलेबल होती है, इसीलिए फाइन। तो इसको जरूर कर लीजिएगा गाइस, इससे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं पीटी में। उसके अलावा बिहार समग्र भी एक बुक है, इसको भी आप ले सकते हैं। इसमें बहुत सारे प्रैक्टिस के लिए आपको तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ आपको क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव टाइप के दिए होंगे और स्टार्टिंग में आपको बिहार के बारे में एक डिटेल्ड स्टडी है इसमें, वो है इंपॉर्टेंट है। ये मेंस में भी आपके काम आएंगी। उसके अलावा केबीसी नैनो की बिहार की कल्चरल एमिनेंस की बुक है, ये भी बड़ी अच्छी बुक है, ये मेंस में भी आपकी हेल्प करेगी। टाइम उतना अब नहीं है, अब आपके पास सिर्फ 3 मंथ्स हैं, तो चाहो तो आप इसे ले सकते हो, ज़्यादा महंगी ये बुक नहीं है, सौ डेढ़ सौ की होगी। उसके अलावा Bihar land people and economy एक बुक है, ये आपको मेंस में मदद करेगी गाइज। इसमें बिहार का ज्योग्राफी है, ठीक है, बिहार की इकोनॉमी भी है, बिहार के ज्योग्राफी बहुत अच्छे से इसमें दे रखी है, तो इसको कवर कर लोगे तो ये आपका जो जीएस पेपर 2 है मेंस का, उसमें हेल्प करेगी। ओके, आई थिंक आपको इतना क्लियर हो गया है। अब मैं आपको बता देती हूँ गाइस पॉलिटी के लिए पॉलिटी के लिए आप लक्ष्मीकांत, एम लक्ष्मीकांत की बुक आती है, हिंदी इंग्लिश दोनों में ही आती है। इसके, इससे बाहर जाने की आपको बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, इस बुक को अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। और ऑब्जेक्टिव टाइप प्रैक्टिस के लिए मैंने आपको बता ही दिया है, ल्यूसेंट से आप प्रैक्टिस कीजिए, ल्यूसेंट में 300-400 क्वेश्चन दे रखे हैं, उसको कर लीजिएगा, ठीक है। एनसीईआरटीज आई थिंक आप पढ़ चुके हो, एनसीईआरटीज नहीं भी पढ़े हो तो इससे काम चल जाएगा, एनसीईआरटीज पढ़ने की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके अलावा ज्योग्राफी की मैं बात करूं तो ज्योग्राफी के लिए फैक्ट तो आपके लूसेंट से ही कवर हो जाएंगे, इसमें 400-500 इंडियन ज्योग्राफी 500 से ज़्यादा क्वेश्चन है इंडियन ज्योग्राफी के और वर्ल्ड ज्योग्राफी के, ठीक है। उसके अलावा कंसेप्ट के लिए आप महेश वरनवाल की बुक आती है, ठीक है, इनका बुक ले लीजिएगा, हिंदी इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है, तो दोनों मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं उनको दिक्कत नहीं होगी, मेंस में भी ये बुक आपकी मदद करेगी। फाइन, बिहार स्पेशल के लिए मैंने आपको बता ही दिया है। एक, रही बात इकोनॉमी की, देखिए गाइज इकोनॉमी के लिए बिहार का जो आपका इकोनॉमिक सर्वे है, बजट है, ठीक है, और ल्यूसेंट में प्रैक्टिस के लिए आपको ल्यूसेंट से प्रैक्टिस हो जाएगी, फैक्ट से, ल्यूसेंट की जो जीके मैंने आपको बताई है। उसके अलावा प्रतियोगिता दर्पण का जो इकोनॉमी वाला जो संस्करण जो छपता है वो ले सकते हैं, ठीक है, बड़ा अच्छा है वो। इतना आप कर लेंगे तो काफ़ी है, इससे बाहर जाने जाएगा ही नहीं कुछ भी, ठीक है। हिस्ट्री के लिए मैं आपको बता देती हूँ फ्रेंड्स, हिस्ट्री के लिए आप आपको ये तो ल्यूसेंट तो करना ही है, हिस्ट्री वहीं से प्रैक्टिस करनी है आपको। उसके अलावा एस के पांडे की बुक आती है। देखिए गाइस जो इस स्पेक्ट्रम पढ़ते हैं या फिर जिनके पास स्पेक्ट्रम भी अच्छी बुक है, बट एस के पांडे ज़्यादा फैक्चुअल तरीके से देखोगे तो एक्स, एक्स, जो एस के पांडे है हिंदी मीडियम में अवेलेबल है और इसका मेडाइवल मॉडर्न एंशियंट तीनों ही पार्ट मिलते हैं, तो इसको आप अच्छे से देख लीजिएगा, पढ़ लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट क्वेश्चंस आ जाते हैं। साइंस के लिए मैंने आपको ल्यूसेंट बता ही दी है। करंट अफेयर्स के लिए गाइज मैं बता देती हूँ आपको, न्यूज़पेपर अभी पढ़ लीजिए, आपको जो भी आपको इंपॉर्टेंट लोकल न्यूज़पेपर बिहार का एक पढ़िए और देखिए कि क्या इंपॉर्टेंट है, और एक कॉपी बना के रखिए उसमें जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ वगैरह जो आ रही है, जो आपको लगता है एग्जाम में ये चीज़ आ सकती है, तो उसको आप पेन डाउन कर सकते हैं। उसके अलावा घटना चक्र आप ले सकते हैं, साल भर का घटना चक्र छः महीने का आता है, ठीक है।
स्पीडी करके एक मैगजीन आती है, उसको आप पर मंथ का मैगजीन ले सकते हैं, पिछले छः महीने का ले सकते हैं, छः महीने आठ महीने का करंट अफेयर काफ़ी होता है। हिंदी में इंग्लिश दोनों में अवेलेबल होती है मैगजीन, तो इनसे आप कर लेंगे तो आपका जो है करंट अफेयर वो कवर हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारा बुक्स का डिस्क्रिप्शन था गाइज, मैंने कर दिया है। अगर आपको इसके अलावा कोई डाउट है, इतना आप कर लेंगे तो मोर देन सफिशिएंट है और आप सारा पेपर सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। आप ऐसा नहीं होगा कि बॉर्डर लाइन पे आके अटक जाओगे, एक अच्छा खासा मार्क्स आप प्रीलिम्स में 120 प्लस स्कोर आप कर पाओगे, ठीक है। 130 स्कोर, इतना स्कोर सेफ स्कोर माना जाता है, तो इतना आप कर पाओगे। आई थिंक आपको सब कुछ क्लियर हो गया है गाइस। कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर पूछिएगा, ओके। और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट और है कि प्रैक्टिस मस्ट है। ल्यूसेंट जो मैंने बताया उसको तीन चार बार प्रैक्टिस कीजिए। जितनी भी बुक्स मैंने, एक ही बुक रेफर कीजिए एक सब्जेक्ट के लिए, बट उसको तीन चार बार ज़रूर पढ़िए, ठीक है। It's better to read a book three times rather to read three different books. तीन अलग अलग किताबें पढ़ने से अच्छा है कि एक ही किताब को तीन बार पढ़ लीजिए, ठीक है। उससे आपको एज मिलेगा दूसरे कैंडिडेट्स के कंपैरिजन में। फाइन, आई थिंक सब कुछ क्लियर हो गया है गाइज, और अच्छे से तैयारी कीजिए। मैं आपके साथ हूँ, चैनल आपके साथ है। कोई भी डाउट होगा हम करंट अफेयर्स को कवर करेंगे और सारा कुछ एक एक करके हम कर, कवर करेंगे आपके लिए, ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना हो। प्रैक्टिस कीजिए, okay. Take care, do like, share and subscribe. Thank you so much.